नमस्ते बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों, आज के वीडियो में हम चर्चा करेंगे सेहत के बारे में। सेहत में स्वास्थ्य। सेहत हमारे जीवन में सबसे अनमोल चीज़ है। कहा भी गया है, हेल्थ is wealth. तो बच्चों, आप जानते हैं कि स्वस्थ तन में ही स्वस्थ मस्तिष्क का वास होता है, इसलिए हमें अपने शरीर को सेहतमंद बनाना चाहिए। आज हम स्वास्थ्य स्वस्थ शरीर से होने वाले लाभ के बारे में जानेंगे। तो देखिए कितने सारी चीज़ें हैं जिन्हें खाने पीने से हमारा शरीर स्वस्थ रह सकता है। तो बच्चों, आज हम सेहत के बारे में जानने के लिए एक पत्र के माध्यम से हम इसे समझेंगे। यह पत्र एक चाचा ने अपने भतीजे को लिखा है और जिसे पत्र लिखा गया है उसका नाम है शौर्य। तो चलिए देखते हैं कैसे उन्होंने समझाया है सेहतमंद रहने के लिए। तो उन्होंने लिखा है, प्रिय शौर्य, खुश रहो। तुम मुझसे हमेशा पूछते रहते हो ना कि सेहत कैसे अच्छी हो सकती है। सुनो, सेहतमंद रहना हमारे अपने हाथ में है। अगर हम थोड़ा सा ध्यान दें तो हम तंदुरुस्त रह सकते हैं। मैं तुम्हें हमेशा से यह कहता हूँ कि सुबह देर तक सोना और रात को देर तक जागना अच्छी आदत नहीं है। इससे हमारी याददाश्त और एकाग्रता में कमी आती है। तुम्हें सुबह जल्दी उठकर सैर करनी चाहिए। सुबह पंद्रह मिनट भी सैर कर लेने से सारा दिन स्फूर्ति से भरे रहोगे। मैं जानता हूँ कि लजीज फास्ट फूड तुम्हें बहुत पसंद है। Pizza, burger, chips, noodles, cold drink के बिना तो तुम रह ही नहीं सकते हो। लेकिन शौर्य, इन चीज़ों से हमारे शरीर को ज़रूरी पौष्टिक तत्व नहीं मिल पाते हैं। घर में, घर पर जो खाना मम्मी बनाती है वह हर तरह के पौष्टिक तत्वों का खजाना है। चपाती, चावल, दूध, दही, सलाद, दालें और हरी सब्जियां हमारे शरीर को हर आवश्यक पौष्टिक तत्व प्रदान करती हैं। केवल जंक फूड खाने से हमारे शरीर का विकास ठीक से नहीं हो सकता। पौष्टिक तत्वों की कमी होने से हमारे शरीर में रोगों से लड़ने की ताकत खत्म हो जाती है और हम जल्दी-जल्दी बीमार पड़ने लगते हैं। अपने भोजन में हरी सब्जियां, फल, दूध और दही जैसी चीज़ों को ज़रूर शामिल करना चाहिए। इनके अलावा घी, मक्खन और चीज़ भी खाना तथा मिष्ठान भी, क्योंकि बच्चों के बढ़ते शरीर को सभी तरह की चीज़ों की ज़रूरत होती है।
स्वस्थ रहने में खेलों की भी महत्वपूर्ण भूमिका है। केवल घर के अंदर ही नहीं, घर के, घर से बाहर निकल कर भी खेलना चाहिए। लेकिन तुम तो कंप्यूटर पर खेलना पसंद करते हो। शायद तुम नहीं जानते, एक ही जगह बैठे रहने से शारीरिक विकास रुक जाता है। शाम को घर से बाहर निकलकर क्रिकेट, फुटबॉल, बैडमिंटन, हॉकी खेलो। पार्क में झूला झूलना, पकड़म पकड़ाई, ऊंच नीच, छुपम छुपाई जैसे खेल खेलने से शरीर की कसरत भी होगी और दोस्तों के साथ खेलने में मज़ा भी आएगा। हम जैसे बड़ी उम्र के लोगों को अपना शरीर स्वस्थ रखने के लिए व्यायाम करना पड़ता है। मैं तो घर पर ही योग आदि करता हूँ और सुबह शाम टहलने भी जाता हूँ, पर तुम तो खेल कूद कर ही यह कसरत कर सकते हो। कंप्यूटर पर खेल खेलने हो तो उसका भी एक समय निश्चित करो, बाहर खेलने का समय भी तय करो। रोज़ाना कम से कम एक घंटा बाहर निकल कर खेलोगे तो भूख बढ़ेगी, पाचन तंत्र मजबूत होगा, बलवान बनोगे और हमेशा सेहतमंद रहोगे। स्वस्थ रहने के लिए स्वच्छ रहना भी जरूरी है। अगर स्वच्छ नहीं रहोगे तो तरह तरह के कीटाणु शरीर को नुकसान पहुंचाएँगे। इसलिए रोज़ाना नहाओ, खाने से पहले और खाने के बाद अच्छी तरह से हाथ धो, दो बार दांत साफ करो, हाथों और पैरों के नाखून भी समय समय पर काटो, वरना उनमें भरा मैल खाने के साथ हमारे शरीर में पहुंच सकता है। स्वयं के साथ साथ आसपास भी साफ सफाई रखो। कई बार तुम चॉकलेट खाकर उसका रैपर कहीं भी फेंक देते हो, ऐसा नहीं करो और दूसरों को भी ऐसा करने से मना करो। साफ सफाई रखने से रोगों से बचाव तो होगा ही, साथ ही हम सबके प्रिय भी बनेंगे। कहा भी गया है, रखो याद साफ सफाई, दूर रहेगी बीमारी। पौष्टिक भोजन लो भरपूर, सदा रहेगी सेहत तंदुरुस्त। खेल खेल में करो व्यायाम, तभी शरीर होगा बलवान। याद रखो सदा ये बोल, क्योंकि सेहत है सबसे अनमोल। तुम्हारे प्यारे चाचा जी रमेश कुमार। तो देखा बच्चों, स्वस्थ रहने के लिए हमें क्या क्या करना चाहिए, इस पार्ट में सब कुछ बताया गया है। हमें सुबह जल्दी उठना चाहिए, रात को जल्दी सोना चाहिए और ये सब कुछ एक माइंड मैप के द्वारा भी हम समझ सकते हैं। देखिए, सबसे पहले फर्स्ट हमें क्या करना चाहिए, जल्दी सोना और जल्दी जागना चाहिए और उसके बाद सुबह की सैर करनी चाहिए। इसके बाद तीसरा पॉइंट है पौष्टिक भोजन करना चाहिए।
और फिर नियमित खेल, इंडोर और आउटडोर खेलना चाहिए, मतलब घर के अंदर और घर के बाहर भी खेल खेलना चाहिए। और पांचवा पॉइंट है, हाथ पैर धोकर भोजन करना चाहिए, दांत साफ करना चाहिए, नाखून काटना चाहिए, साफ सफाई रखना चाहिए आदि रख, ये सब रखना अच्छी सेहत के लिए बहुत ज़रूरी है। तो इस पाठ को हम इस माइंड मैप के द्वारा आसानी से समझ सकते हैं कि हम कैसे स्वस्थ रह सकते हैं। तो बच्चों, इस पाठ को पढ़कर आप भी अपना स्वास्थ्य का ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए और सेहत से बढ़कर कोई भी चीज़ नहीं है। जैसा कि कहा गया है, सेहत है अनमोल। तो चलिए आप इस पाठ को पढ़ करके अपनी दिनचर्या व्यवस्थित कीजिए। हम फिर मिलेंगे आपको एक नए वीडियो के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए। Take care, bye bye.